बिग बॉस OTT ए कंटेस्टन रहे मिलिन गाबा हाली में सो से बाहर हो गए उसके साथ भुजबुरी एक्ट्रेस अक्सरा सिंग भी एविक्ट हो गई घर से बाहर आने के बाद जब मिलिन गाबा को सिधार सुकला की खबर मिली तो वो बहुत सौक हो गए उन्होंने इस बारे में बात की फैक्ट्साई से बातचीत में मिलिन ने कहा जब मैं बाहर आया और मैंने सिधार की खबर सुनी तो इससे मुझे अंदर से हिला दिया मैं इस खबर पर यकीन नहीं कर पाया न मैं इसे हैंडल कर पाया और नहीं स्विकार जो भी हुआ वो बहुत अनफैर हुआ और ये नहीं होना चाहिए था बहुत गलत हुआ और जब मैंने ये सुना कि उनका निधन कैसे हुआ उनका सिर सेनाज की गोद में था तो मैं बिल्कुल हिल गया ये बहुत ही ट्रेजिक है आगे उन्होंने कहा मेरी प्रातनाएं उनके साथ है माता रानी उनकी आत्मा को सांती दे मुझे पता है कि वो हमारे साथ नहीं है लेकिन वो हमेशा हमारे साथ रहेंगे जैसा मैं कहता हूँ कि मैंने अपने बिग बॉस के सफर से लोगों को कमाया है सिधार्थ ने अपने लाइफ टाइम में बहुत से लोगों को प्यार करने वाले फैंस को कमाया है वो हमेशा प्रात्नाव में रहेंगे मैं उनकी फैमिली के लिए भी प्राथना करता हूँ बता दी कि 2 सितंबर को सिधार्थ सुकला का निधन हो गया अगले 3 सितंबर को उनका अंतिम संसकार हुआ 6 सितंबर को सिधार्थ के लिए प्रेयर मीट रखी गई थी तो उमीद करेंगे दोस्तों आपको यी वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको यी वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद